Hello everyone and welcome to Step Up Academy. आप लोग अभी spoken English course के उस सेशन पर या उस वीडियो पर पहुंच चुके हैं जहां पर we are finally going to learn the very basics and the very interesting tricks जिनसे आप बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, स्टेटमेंट, सेंटेंसेस सब कुछ बना सकते हैं English में अपनी मदर टंग से। तो चलिए शुरू करते हैं। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, आप तो ऑलरेडी इस कोर्स को एनरोल कर चुके होंगे अगर आप ये एप्लीकेशन डाउनलोड कर चुके होंगे तो। अगर आपको दूसरों को बताना है तो फटाफट से उन्हें बताइए कि प्ले स्टोर पर अवेलेबल है Step Up Academy की एप्लीकेशन, जहां पर आपको इतने सारे बेनिफिट्स मिलते हैं। अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो आपको वहां ऑनलाइन क्लासरूम मिलेगा, आपकी डाउट्स क्लियर हो जाएंगी, टेस्ट सीरीज मिलेंगी वो भी लाइव, ताकि आप अपना कॉम्पिटिशन चेक कर सकें, अपना लेवल चेक कर सकें। उसके साथ साथ पर्सनलाइज असिस्टेंस मिलेगा, यानी कि आपको पर्सनली आपकी डाउट्स क्लियर की जाएंगी। और करियर काउंसलिंग 24/7 एक्सेस है, फ्री एक्सेस है। और साथ ही साथ रेफर और अर्न करने का मौका, अर्न यहाँ पे मनी नहीं, पॉइंट्स। अगर आपको ये एप्लीकेशन, इसका इंटरफेस पसंद आता है तो आप इसे अपने फ्रेंड से शेयर कीजिए कि भाई तू भी यूज़ करके देख, और अगर उसे अच्छा लगता है, the person logs in and you know study करता है वो इस एप्लीकेशन से, तो क्या होगा, वो अर्न कर सकेगा, आप पॉइंट्स अर्न कर सकोगे और इससे आपको ही बेनिफिट होगा। चलिए शुरू करते हैं हमारे बेसिक सेंटेंसेस। हम कुछ सेंटेंसेस देख लेते हैं जो कि हमें नॉर्मली यूज़ करने में आते हैं, पर I guess आप लोग भी बोर हो चुके होंगे इस चीज़ से कि हर बार किसी से भी मिलें और बोलें कि hi how are you, hello आप कैसे हो, how are you, how are you, how are you पूछ पूछ के, है ना। तो चलिए अब हम कोई और ऑल्टरनेटिव देखते हैं कि एक बेसिक सी इंट्रोडक्शन का, बेसिक सी ग्रीटिंग का हम और क्या तरीका है जो यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर आती है हमारी ग्रीटिंग्स, जो कि पहला तो है हेलो, सबसे सिंपल। हाई जो है ना, हाई जो एच आई हाई जो हम कहते हैं वो बहुत ही इनफॉर्मल वे है। अगर आप किसी से पहली बार मिल रहे हैं और अपना एक बहुत ही फॉर्मल और अच्छा जो है प्रेजेंटेशन वहाँ देना चाहते हैं तो आप हेलो बोलिए। हेलो जो है एक पहली चीज़ तो वो वर्ड कंप्लीट है ना, वो स्लैंग है ना वो शॉर्ट फॉर्म है, कुछ नहीं है। हाय बस उसका शॉर्ट फॉर्म है, ओके। फिर आता है हाय how are you. तो जब आप पूरा सेंटेंस बोल रहे हैं तब आप बोल सकते हो हाय how are you. फिर एक और चीज़ जो मैंने अपने सबसे पहले वीडियो में डिस्कस करी थी, ये पंक्चुएशन वाली चीज़। तो ये जो पंक्चुएशन है हमारा, कॉमा है, इस कॉमा की थोड़ी सी इज्जत करो और इसका यूज़ करो। और इज्जत कैसे करना है, उसका सही यूज़ वहाँ पर लगा के। हाई के बाद अगर कॉमा है मतलब एक थोड़ी सी सांस लेने तक का आपको क्या लेना है, पॉज लेना है, गैप करना है, जैसे hi how are you, correct. फिर आता है गुड मॉर्निंग, आफ्टरनून और evening, whichever time of the day it is. Hey there, ये भी बहुत अच्छा तरीका है बोलने का। हे there है ना, हेलो हाय हाय चिल्लाने से अच्छा है क्या बोलो हे there, कि अरे वहाँ पर किसी को बुला रहे हैं आप, कि वहाँ जो भी है उसे आप यहाँ पर अपना अटेंशन सीक कर रहे हैं हे there बोलकर।
अब इसके आगे लगा हुआ है एक एक्सक्लेमेशन मार्क। तो जैसे कि आपको पता है ऑलरेडी ये हमारा ये जो विस्मयादि बोधक चिन्ह है एक्सक्लेमेशन मार्क किस काम आता है? एक्साइटमेंट या शौक को शो करने में। अब अगर कोई हे देयर बोल रहा है तो वो शॉक्ड तो डेफिनेटली नहीं है। क्या है वो? वो एक्साइटेड है, है ना, वो आपसे मिलकर खुश है, तो आपको अपनी आवाज़ में भी वो लेकर आना है। हे देयर, ऐसा नहीं है कि आप वहाँ डर रहे हैं, you feeling under confident और ऐसा है कि मैं पहली बार अपने इस, इस व्यक्ति से मिल रहा हूँ, मैं ऐसे क्या बोलूँगा, तो आप उसे बोलोगे हे देयर. नो, ऐसे नहीं बोलना है। हमने डिस्कस किया था इमोशन हो गया, टोन हो गया, राइट। ये सारी चीज़ें जो होती है ना, ये हमें अपने अंदर प्रैक्टिस से इनकलकेट करनी पड़ेगी भाई, तभी तो आप उस चीज़ को करेक्टली यूज़ कर पाओगे। देन व्हाट्सअप, ये तो बहुत सिंपल है क्योंकि आजकल व्हाट्सएप के साथ साथ लोग बोलने लगे हैं व्हाट्सअप, जिसका एक और छोटा शॉर्ट फॉर्म बन गया है जिसको हम कहते हैं सप, और ये कम्प्लीटली <laughs> रॉन्ग है, बहुत ज़्यादा इनफॉर्मल तरीका है इस व्हाट्सअप बोलने का, तो ये नहीं बोलना है। और ये व्हाट्सअप और व्हाट्सएप में अंतर होता है, जो हमारा एप्लीकेशन है ना, मैं आपको अभी बता ही देती हूँ ये चीज़, बहुत लोगों को ये डाउट आती है, और डाउट नहीं है, उनको डाउट नहीं आती है, उन्हें लगता है वो सही बोल रहे हैं। तो मैं आपको बता दूं कि हमारी जो एप्लीकेशन है उसका नाम है व्हाट्सएप, अगर आप उसे देखेंगे तो मतलब कि ऐप अलग है, एप्लीकेशन का नाम है व्हाट्सएप, व्हाट्सअप नहीं। तो क्या है व्हाट्सअप, क्या है हमारा व्हाट्सअप? तो ये है भाई, इसका मतलब होता है कि क्या हाल चाल है, व्हाट्सअप क्या चल रहा है, जो अपन बोलते हैं ना और बताओ क्या चल रहा है, दैट इज व्हाट्सअप। और जो हमारा एप्लीकेशन है वो है व्हाट्सएप, क्योंकि ये वर्ड अलग है, ठीक है, ये दोनों एक शब्द नहीं है। अब ग्रीटिंग्स के बाद आगे बढ़ते हैं आस्किंग अबाउट वेलबींग, किसी का हाल चाल पूछना। तो हाउ आर यू तो बहुत ही सिंपल हो गया है कि हर बार हम क्या बोलते हैं, हाउ आर यू, आप कैसे हो। एक नया चला है फ्रेंड्स, जो लोग देख चुके हैं उन्हें पता अगर होगा हाउ यू डूइंग, कि आप कैसे मतलब आपका टाइम कैसा चल रहा है, आप कैसा कर रहे हो अपनी लाइफ में, वो चीज़ पूछने के लिए हाउ आर यू डूइंग। तो उसको हाउ यू डूइंग जो है ना, दिस इज़ रॉन्ग। मैंने ये स्टिकर लगाया ही इसलिए है ताकि आपको बता सकूँ कि ये हाउ यू डूइंग नहीं है, it's how you are doing और हाउ आर यू डूइंग। जैसे कि हम हिंदी कहते हैं, तो हम हिंदी जब बात करते हैं तो हमारी, क्योंकि वो native language है हमारी, वो मदर टंग है, तो हम बचपन से अब तक बोल बोल कर उस लैंग्वेज को अपने तरीके से ना तोड़ मरोड़ लेते हैं, ठीक है। अगर आपसे कोई एकदम ठेठ हिंदी में बात करेगा ना, जो देवनागरी वाली, तो आपके शायद वो भी आधी समझ में ना आए। तो इसीलिए जब हम जैसे कहते हैं क्या कर रही है, कहाँ जा रहा है, तो इज़ इट जा रहा है? नो, इट्स नॉट जा रहा है, इट्स जा रहा है। बट क्योंकि वो आपकी native language है, आप ऐसे वर्ड्स को मिक्स कर देते हो। तो वैसे ही जो फॉरेनर्स को आपने बोलते हुए सुना होगा how you doing, how you doing, that's not how you doing, it's how you are doing और हाउ आर यू डूइंग, ठीक है। क्योंकि वो उनकी नेटिव है या वो उस लैंग्वेज को बहुत फ्रीक्वेंटली यूज़ करते हैं, तो उनकी जो स्पीच है उसमें ये चीज़ हो जाती है कि वो उसको तोड़ मरोड़ के अपने तरीके से एडजस्ट कर लेते हैं, करेक्ट। तो इसलिए हाउ यू डूइंग नहीं बोलेंगे, हाउ यू डूइंग डायलॉग है वैसे बोलना है तो ठीक है, बट ये ग्रामेटिकली इनकरेक्ट है, हाउ यू डूइंग नहीं होता है।
All right, now how is everything, सब कुछ कैसा है। How is everything. अब इसको ये मत समझना कि ये एपोस्ट्रोफी आप कहीं पे भी उठा के लगा दोगे, मैंने बहुत देखा है आजकल चल रहा है, कहीं पे भी जहां मिलेगा, जहां एस लगाया वहां एपोस्ट्रोफी। अरे एस के साथ एपोस्ट्रोफी फ्री में नहीं आता है, करेक्ट सिचुएशन होनी चाहिए। कहाँ पर आता है? पजेसिवनेस की जगह पर एपोस्ट्रोफी आता है, जब हमें किसी की बिलोंगिंग दिखानी होती है। ये चीज़ मैं आगे डिस्कस करूंगी, लेकिन यहाँ पर ये शॉर्ट फॉर्म है, हम शॉर्ट फॉर्म्स और एपोस्ट्रोफी डिस्कस करेंगे आगे। ये क्या है? ये how is everything है, ठीक है। ये जो वर्ड है ये ऐसा है, how is, और फिर उसके आगे लिखा है एवरीथिंग, तो इनको मिला के शॉर्ट फॉर्म बना लिया है और हाउस ये बन गया है। अब कुछ लोग बोलेंगे कि हमने तो ये भी सुना है कि ये कुछ होता है, तो ये भी गलत है। ये सिर्फ एक स्लैंग है जो फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम और जो ये सब चलता था ना, ये चलता है, उस पर चैट के लिए यूज़ किए जाने वाले स्लैंग्स हैं। इनको आप सही English या सही ग्रामर मत समझिए, ठीक है। ये सिर्फ क्योंकि वो बोला जाता है, जब हम एस को प्लूरल फॉर्म में यूज़ करते हैं तो उसका साउंड ज़ हो जाता है, how's, right. How is everything, तो हम जब इज कहते हैं तो वो भी इस नहीं होता, वो इज होता है, ज साउंड आ जाता है, करेक्ट। तो जो ज साउंड आता है उसके कारण हमने शॉर्ट फॉर्म में ये बना लिया था कि W H O W Z, how's, क्योंकि वो वही लिखते थे जो वो बोल रहे हैं, बट that's not correct, वो करेक्ट लैंग्वेज नहीं है। करेक्ट लैंग्वेज क्या है? How is everything. तो ये हो गया how is everything, सब कुछ कैसा है। Are you feeling okay, are you feeling okay तो बहुत सिंपल है, are you feeling okay, क्या आपको अच्छा फील हो रहा है, क्या आपको ठीक फील हो रहा है। ओके का मतलब होता है ठीक, फीलिंग मतलब फील हो रहा है, I N G हमने टेंसेस करे हैं, याद रखना, ठीक है। अब यू तो आप, तुम, किसी को भी बोल सकते हैं क्योंकि यू दोनों ही चीज़ों के लिए यूज़ होता है, सिंगुलर के लिए भी, प्लूरल के लिए भी you use होता है सेकेंड फॉर्म, सेकेंड, uh, पर्सन में, और उसके साथ साथ, uh, बड़े हों छोटे हों सबके लिए सेकेंड पर्सन के लिए you he use होता है। तो आपको ठीक फील हो रहा है क्या, क्योंकि यहाँ क्वेश्चन मार्क है तो ये आर क्या हो जाएगा, क्या आपको ठीक फील हो रहा है। उसके बाद में आता है नेक्स्ट सेंटेंस जो कि है what have you been up to lately. अब लेटली आपको अगर याद होगा कि पिछले ही वीडियो में हमने लेट, लेटर, लेटेस्ट पढ़ा था, करेक्ट। तो लेट, लेटर, लेटेस्ट का मतलब क्या था भाई? एक तो होता है पुराना, लेट होता है बाद में आने वाला, लेटर होता है उसके बाद, we will talk about it later, हम बाद में बात करेंगे, मतलब ये तो बाद ही है, ये उसके भी बाद है। और लेटेस्ट मतलब सबसे पुराना, सबसे बाद में, जहाँ हम ऐसा कह सकते हैं सबसे नया नया, दोनों मीनिंग सिमिलर है, है ना। हम कहते हैं ये तो अभी आया है या ये सबसे लेट आया है, तो अभी आया है और लेट आया है का मीनिंग क्या है, सेम है कि वो अभी आया है, सबसे लेट आया है, इस तरीके से लेटेस्ट। तो अब जो यहाँ पे लेटली है इसका मतलब क्या हो जाता है, आजकल।
अब अगर किसी को आजकल का मतलब पता करना हो तो वो मैं यहाँ बता दे रही हूँ। लेटली का मतलब क्या होता है? आजकल, जो हम नाउ डेज कहते हैं, आजकल क्या चल रहा है, आजकल क्या हो रहा है, है ना, है ना। रिसेंटली भी कह सकते हैं इसको हम, ये रिसेंटली है इसका मतलब कि रिसेंट टाइम में, आज में, कल परसों, ये जो अराउंड टाइम चल रहा है अभी, वो का उस टाइम पर आप क्या कर रहे हो। What have you been up to, have you been up to मतलब क्या कर रहे हो, ठीक है। नेक्स्ट आता है how is your day been so far. How has, अब यहाँ पर how has your day been so far, अब तक तुम्हारा दिन कैसा गया। सो फार का मतलब अब तक, ठीक है। How much have you eaten so far, अब तक कितना खा लिया। How much have you learn so far, अब तक कितना पढ़ लिया। सो फार हम कहाँ पे यूज करते हैं? अब तक, ठीक है। मतलब अब तक कैसे, सो फार, अब तक, ऐसा याद रखना। तो जहां पर भी आपको ऐसा कोई सेंटेंस बनाना है, ऐसा कोई क्वेश्चन पूछना है जहां पर आप बोलोगे अब तक कितना कर लिया, so far I have completed four chapters, अब तक मैंने चार चैप्टर कंप्लीट कर लिए हैं, इस तरीके से। तो लिख लेंगे हम कहाँ पे, सो फार का मतलब क्या होता है, अब तक। How is your day been, तो कैसा रहा आपका दिन, अब तक आपका दिन कैसा चल रहा है। ये तरीके हैं इन क्वेश्चंस को फ्रेम करने के। अब वो फ्रेमिंग तो हम देखेंगे, ये क्या है, ये कॉमनली यूज्ड क्वेश्चंस और सेंटेंसेस हैं। तो इनको अगर आप लर्न ही कर लेंगे, अपनी प्रैक्टिस में ही ले आएंगे, तो वो आपके लिए बेनिफिशियल होगा। और फिर हम स्लोली ये भी सीख लेंगे कि इन क्वेश्चंस को आखिर बनाया कैसे जाता है। अगर इस डेटा को यूज़ करके हमें थोड़ा डिफरेंट टाइप का क्वेश्चन फ्रेम करना है तो हमें उसके लिए क्या चेंजेस लाने पड़ेंगे। नेक्स्ट आता है ग्रैटिट्यूड एक्सपीरियंस एक्सप्रेस करने के लिए। ग्रैटिट्यूड क्या होता है? थैंकफुलनेस। आप ग्रैटिट्यूड फील कर रहे हैं ना, आपको बहुत धन्य महसूस हो रहा है, उसके लिए सबसे पहले तो सबसे सिंपल है thank you, ठीक है, thank you. उसमें भी जो टी एच साउंड है इसको हम थ थ thank you नहीं बोलते, हम बोलते हैं thank you, ठीक है। एकदम ऐसा थ ही नहीं बोल देना है कि you have to put a lot of pressure on your tongue, आपको थ करके नहीं बोलना है, कैसे बोलना है, thank you, आराम से thank you. थोड़ी सी यहाँ से ना आपकी टीथ, अपर टीथ और आपके टंग के बीच में थोड़ा सा एयर पास होने का जगह जा, जाने देना है। और कैसे बोलेंगे, thank you, okay, thank you नहीं बोलेंगे, क्या बोलेंगे, thank you, correct. फिर आता है thanks a lot. जब कहते हैं ना बहुत बहुत धन्यवाद, बस वही है thanks a lot. आप लोग अगर इन्फ्लुएंसर्स हैं या आप लोग इंस्टाग्राम फेसबुक पे पिक्चर्स डालते हैं तो आप देखते होंगे कि आपको बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं, आप सबको ही thank you thank you thank you लिख के बोरिंग सा हो जाता है। तो आप ये तरीके यूज़ कर सकते हैं अपने ग्रैटिट्यूड को एक्सप्रेस करने के लिए कि सबसे पहले तो thank you हो गया, फिर thanks a lot, एक होता है thanks a bunch, lot की तरह जैसे बंचेस क्या बोलते हैं, गुच्छे को बंच कहते हैं, मतलब कि बहुत सारा thank you, thanks a lot, thanks a bunch, इस तरीके से। I appreciate it, मतलब कि आपने अगर किसी किसी ने आपके लिए कुछ किया तो आप उसको बोलोगे thank you, तो thank you की जगह आप ये बोल सकते हो कि मैंने उस जो एफर्ट है उसको अप्रिशिएट कर रही हूँ, है ना, मैं बहुत खुश हूँ, I am very grateful, I appreciate it. फिर that's very kind of you, आप बहुत ज़्यादा ही दयालु हैं, ठीक है। That's very kind of you is a very polite way of saying कि ये जो आपने किया है मेरे लिए काम, ये आपकी दया है, ये आपकी काइंडनेस है कि आपने मेरी ये मदद करी है। तो आप thank you बोलने की बजाय बोल सकते हो that is, again ये इज हो जाएगा, that is very kind of you. Next आता है I am grateful for your help. तो ग्रेटफुल मतलब कि वही ग्रेटिट्यूड एक्सप्रेस कर रहे हैं। I am, अब ये क्या हो जाएगा हमारा सिंपल आई और एम, जैसे हमने ही और इज को या हाउ और इसको मिला के हाउस बना दिया था ना, वैसे ये आई और एम मिलके क्या हो जाएगा, I apostrophe am. So it is I am grateful for your help. इस तरीके से हम इसे यूज करेंगे। So this was all for expressing gratitude. Next होता है अपोलोजाइजिंग। अपोलोजाइज कैसे करना है भाई? I am sorry तो सबसे सिंपल है, सिर्फ सॉरी नहीं, I am sorry. एक, एक चीज़ तो ये होती है ना कि जब हम I am sorry बोल रहे हैं तो it sounds even more genuine. मैंने जैसे सॉरी तो ऐसा लगता है कि किसी ने बस ऐसे ही ऐसे ही सॉरी बोल दिया है कि हाँ ठीक है ले सॉरी रख ले। That's not right, right? हमें I am sorry बोलेंगे ना तो it feels more genuine and more polite कि आप एक्चुअली सॉरी फील कर रहे हैं। So you will say I am sorry. उसके बाद में माई अपॉलोजीज, अपॉलोजी का भी मतलब यही है माफ़ी मांगना, तो माई अपॉलोजीज कि मैं बहुत ज़्यादा ही शर्मिंदा हूँ या मैं बहुत ज़्यादा ही सॉरी फील कर रहा हूँ, माई अपॉलोजीज। उसके बाद में अगर आपको आगे कुछ ऐड करना है तो कैसे बोलेंगे, आई अपोलोजाइज। यहाँ वर्ड का चेंज देखिए, अपॉलोजीज और अपोलोजाइज। तो ये माई अपॉलोजीज क्या है, ये तो मेरी सॉरीज हैं, thank you जैसे बोल रहे थे वैसे ये मेरी सॉरीज हैं, तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, ये नाउन है। लेकिन अपोलोजाइज ये क्या हो जाएगा, ये वर्ब है क्योंकि वो अपोलोजाइज कर रहा है, सॉरी बोल रहा है। I apologise for ruining the project, जैसे आपने कुछ चीज़ ख़राब कर दी तो अपोलोजाइज किसके लिए, फॉर। तो जब भी हम अपोलोजाइज यूज़ कर सकते हैं, thank you for this, sorry for this, ठीक है, तो हम क्या यूज़ करेंगे, फॉर यूज़ करेंगे। और सॉरी के साथ हम कई बार अबाउट भी यूज़ कर लेते हैं। I am sorry about the movie, I am sorry about the result, कि रिजल्ट में मान लीजिए आपका रिजल्ट अच्छा नहीं आया तो कोई आके आपको बोलेगा यार I heard about your result, I am really sorry about your result. तो अबाउट और फॉर हम यूज़ कर सकते हैं। Excuse me, I am sorry for interrupting, I am sorry for, देखो फिर से फॉर आ गया, so I am sorry for interrupting. अब एक्सक्यूज मी है, एक्सक्यूज मी हमने यूजुअली सुना है कि एक्सक्यूज मी हम कब बोलते हैं कि साइड हट जाओ, है ना, कि हम मुझे जाना है, एक्सक्यूज मी किसी को अलर्ट करने के लिए। यहाँ पर एक्सक्यूज मी का जो लेजिट uh, जो डिक्शनरी मीनिंग कह सकते हैं, एक्सक्यूज मी मतलब कि प्लीज़ ट्राई टू, मतलब ऐसा भी नहीं है कि आप उस गलती को इग्नोर ही कर दो, लेकिन आप क्या बोलोगे, एक्सक्यूज मी का मतलब है कि प्लीज़ मेरी उस गलती को अगर आप भूल सकते हो समहाउ तो एक्सक्यूज मी, कि मुझे एक्सक्यूज़ करें, मुझे थोड़ा सा मेरी इस गलती को इग्नोर करें। Excuse me, I am sorry for interrupting. It is a very very polite way और ये बहुत रेयरली यूज़ किया जाता है। तो अगर आपको sir please excuse me sir, अगर हम ऐसे बोल रहे हैं मतलब कि सर मेरी इस गलती को प्लीज़ जाने दीजिए ना, in a very Nice and polite manner you are saying this to them. Next we have question words. तो ये जो है हमारी स्लाइड, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी हमने देखा कि हम ग्रीट कैसे करते हैं, ए, ए, क्या बोलते हैं, ग्रैटिट्यूड कैसे एक्सप्रेस करते हैं, सॉरी कैसे बोलते हैं, लेकिन उन सब में हमने देखा कि बहुत सारे क्वेश्चन वर्ड्स भी थे। तो कौन सा क्वेश्चन वर्ड किस चीज़ के लिए यूज़ होता है ये जानना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मुझे पता है बहुत सारे लोगों को ये समझ में नहीं आता। जैसे बच्चे भी जब हम देखते हैं क्वेश्चन पेपर में डाउट आती है उनको, तो वो ये नहीं समझ पाते कि क्वेश्चन में पूछा क्या है। अगर क्वेश्चन में पूछा है वाई इज़ दिस हैपनिंग, यानी कि आपके सेंटेंस में बिकॉज आएगा ही आएगा। क्यों? क्योंकि वाई हमेशा किसी रीज़न के लिए पूछा जाता है। अगर मैंने बोला है हु इज़ डूइंग दिस, तो हु इज़ का मतलब है कि मैं किसी पर्सन के बारे में बात कर रही हूँ, वहाँ पे कोई नॉन लिविंग थिंग नहीं आ सकती, वहाँ पे कोई भी कैरेक्टर और आएगा जो कि लिविंग पर्सन होगा, जो ह्यूमन बीइंग होगा। तो हु का मतलब किसी पर्सन की बात हो रही है, ठीक है। वेयर पूछा गया है मतलब प्लेस पूछी जा रही है। तो कितना ज़्यादा आपके लिए इजी हो जाता है अगर आपको इन क्वेश्चन वर्ड्स का करेक्ट मीनिंग पता हो, तो आपको आधा आंसर तो वहीं समझ में आ जाता है कि आपको क्या आंसर करना है। कोई जगह का नाम याद करना है उस चैप्टर से रिलेटेड, कोई पर्सन का नाम याद करना है, तो ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं, ठीक है। पहला हमारा वर्ड है हु। जैसे कि मैंने बताया, use to ask about people और आइडेंटिटीज, किसी भी इंसान का आइडेंटिटी या किसी भी इंसान के बारे में पूछने के लिए। For example who is that, वो कौन है। तो अब जो वो कौन है पूछा है, तो वो जो यहाँ पर प्रोनाउन यूज हो रहा है, it is not use for any non living thing कि मेरा ये मार्कर वहाँ पे रख दिया मैंने और मैं बोलूँगी हु इज दैट, नो। तब मैं कुछ और यूज़ करूँगी हु की जगह। लेकिन अभी मैं हु किसके लिए यूज़ करूँगी, कोई पर्सन वहाँ खड़ा हुआ है और मैं उसको देख के बोलूँगी यार हु इज़ दैट, मतलब कि वो इंसान कौन है। I am talking about a very specific person over here. Next we have what, used to ask about things, action, event और आइडियाज। व्हाट कोई भी नॉन लिविंग थिंग, फीलिंग, मतलब नाउन में आ, जो नेम था उस नेम को छोड़ के बाकी जितने नाउन हो जाएंगे उनके लिए क्या यूज़ होता है, what use होता है। वही सेम एग्जाम्पल ले लेते हैं, मार्कर है, if the marker is kept somewhere far तो आई विल आस्क यार व्हाट इज दिस। तो जो व्हाट मैं यूज़ कर रही हूँ वो इस मार्कर के लिए यूज़ कर रही हूँ because marker here is a non living thing, correct. तो एग्जाम्पल में क्या है, व्हाट आर यू डूइंग, तो यहाँ पर अगर कोई एक्शन है उसके लिए भी व्हाट यूज कर रहे हैं, आप क्या कर रहे हो या तुम क्या कर रहे हो। तो ये जो क्या है वो क्या है यहाँ पर, व्हाट है। तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं कि व्हाट इज इक्वल्स टू क्या और हु इज इक्वल्स टू कौन। ओके, तो ये समझ में आ गया कि कौन मतलब पीपल, क्या मतलब कोई एक्शन, कोई फीलिंग, कोई और नॉन लिविंग थिंग। नेक्स्ट आता है वेयर। अब वेयर का मतलब जैसे मैंने पहले बताया कि प्लेस के बारे में बात होती है, तो वो हो जाएगा क्या, कहाँ।
Use to ask about location और प्लेसेस। एग्जाम्पल क्या है? Where is the library, library कहाँ पर है, ठीक है। ये और ज़्यादा चेंज, इनमें कोई चेंज नहीं आता कभी भी, इनके ऊपर टेंस वेंस किसी चीज़ से कोई फर्क नहीं पड़ता। व्हेन, अब व्हेन मतलब टाइम, तो टाइम का क्या होता है? कब। जब भी आपको टाइम पूछना हो, जैसे कि कब ये चीज़ हो रही है, तो आप क्या पूछोगे? Use to ask about time और periods, when is your birthday, ठीक है। When is it going to end, जैसे आप पूछ रहे हो कि ये कब खत्म होगा, तो आप पीरियड पूछ रहे हैं कि ये जो टाइम पीरियड है ये कब खत्म होगा। When will the meeting be over, ये मीटिंग कब ओवर होगी, तो तब भी हमने क्या यूज़ किया है? व्हेन। आप बस इतना सोचिए कि आपका जो क्वेश्चन है अगर हिंदी में आप उसमें कब शब्द इस्तेमाल कर सकते हैं तो वहाँ पर क्या यूज़ हो जाएगा? When use हो जाएगा। Is it clear? जहाँ पर आपका हिंदी का सेंटेंस कौन लेकर आ रहा है तो क्या हो जाएगा? हु, क्या है तो व्हाट, कहाँ है तो वेयर, एंड then कब है तो व्हेन। आपके हिंदी के सेंटेंस में अगर ये वर्ड्स आ रहे हैं तो ऑटोमेटिकली आपके English के वर्ड्स भी उसी के हिसाब से चेंज हो जाएंगे रिक्वायरमेंट के साथ साथ। नेक्स्ट लिस्ट में हमारे हैं वाई। अब वाई का क्या हो जाएगा हिंदी? जैसे मैंने कहा कि जब भी पूछेंगे कि why did the poet say like this, उस पोएट ने ऐसा क्यों बोला, तो जो क्यों है उसका आंसर हम क्या देते हैं? जैसे मम्मी ने बोला ये क्यों कर दिया, तो क्या बोलोगे? मम्मी इसीलिए, you start with इसीलिए, right, you start with because, कि ऐसा रीज़न का आप बताना चाहते हो कि ये रीज़न था इसके पीछे, तो मतलब कि इसमें रीज़न आएगा कि यहाँ पे रीज़न या कॉज पूछते हैं। वाई आर you late, आप लेट क्यों हुए? क्योंकि बहुत ट्रैफिक था, तो यहाँ पर क्या है? क्यों। ओके, नाउ हाउ, अब हाउ का मतलब कैसे। Use to ask about manner, method या कंडीशन। कैसे हो, आपकी तबीयत कैसी है, कैसे कैसी ये चेंज हो जाता है बस। कैसे हो तो ये हो जाएगा क्या? कंडीशन। मेथड, अब हम ये कैसे सॉल्व करेंगे, मेथड हो गया। मैनर मतलब इसे कैसे करते हैं, तो दो तीनों चीज़ें कवर हो गई, मैनर, कंडीशन और मेथड। तो हाउ का क्या चेंज है? हाउ बस यहाँ पर क्या है, कैसे। How did you solve the problem, इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया। बस इतना चेंज आता है कि जेंडर में थोड़ा चेंज होता है, कैसे मतलब फॉर मल्टीपल पीपल, कैसा is for single I guess, and, uh, ऐसे बोलेंगे कि कैसी कैसा वो चेंज हो जाता है जो हिंदी में चेंज होता है, लेकिन हाउ English में सब जगह सिमिलर काम करता है। तो देखिए यहाँ पर ये चीज़ आ जाती है ना कि English और हिंदी में बस इतना ये डिफरेंस है कि कहीं कहीं पर आपको लगेगा कि यार English बहुत ज़्यादा सिंप्लीफाइड है, है ना, हमें समझ में नहीं आता है इसलिए हमको डिफ़िकल्ट लगती है, लेकिन जितना वेरिएशन हमारी हिंदी लैंग्वेज में है, जितनी वास्ट हमारी हिंदी लैंग्वेज है, उतनी English नहीं है। तो उस चीज़ का ना, उस चीज़ को ऐसा पहाड़ जैसा प्रॉब्लमेटिक समझना छोड़ दो। It's very easy. The moment you start understanding, the moment you will realise that अरे हाँ यार ये तो बहुत ईजी है, ये तो पता था, पता ही नहीं था कि इतना आसान हो सकता है। ठीक है, नेक्स्ट आता है विच।
अब विच क्या होता है? विच का मतलब कौन सा वाला, हम जैसे बोलते हैं ना which one do you want, कौन सा वाला चाहिए। तो use to ask about choices, preferences between options, यानी कि विच अगर पूछा है तो हमारे पास क्या होगा, ऑप्शंस तो होंगे ही होंगे। विच मतलब हमारे पास दो तीन ऑप्शन है, दो है, दो तो मिनिमम है ही ऑप्शन, और उसमें से हमको पूछना है कि ये वाला या ये वाला, which one, तो मतलब कि कौन सा, तो कौन सा ऐसे लिख दिया मैंने ताकि आपको समझ में आए कौन सा। तो ऑप्शन मतलब कौन सा से समझ में आ गया कि ऑप्शंस में से सिलेक्ट करना है। Which book do you prefer, कौन सी बुक आप प्रेफर करोगे या ज़्यादा पसंद करोगे, इस तरीके से विच यूज हो जाता है। फिर आता है हुज। अब हुज मतलब किसका, हु, हु ऑलरेडी पता चल गया कि वो किसकी बात हो रही है, पर्सन की बात हो रही है। हुज जब लग जाएगा मतलब कि उस पर्सन का, किसका है ये, किस पर्सन का है, ठीक है, उस पर्सन के बारे में क्वेश्चन पूछ रहे हैं या उसकी किसी बिलोंगिंग के बारे में पूछ रहे हैं कि ये चीज़ किसकी है। Use to ask about possession और ओनरशिप, वही पोजेशन वाली चीज़ हो जाएगी किसका है। तो जहाँ पे भी पोजेशन वाली चीज़ होती है ना, जैसे कि पोजेसिव प्रोनाउंस ले लो, एडजेक्टिव्स ले लो, इन सब के आगे क्या लग जाता है, का लग जाता है, ठीक है। तो ये क्या है, किसका, किसका, और इसका है, मेरा है, उसका है, सबका है, तो का लग रहा है उसमें, ठीक है। इट जस्ट डिफर्स विथ, uh, का, की, के, that is the only difference, otherwise वो सारी चीज़ों के आगे का लग जाता है, मतलब वो बिलोंगिंगनेस दिखाने लग जाती है। तो यहाँ हुज में क्या हो जाएगा, हुज बैग इज दिस, ये बैग किसका है। ओके, हुज हम कहाँ यूज़ करते हैं, जहाँ हमें किसी की ओनरशिप बतानी है कि ये चीज़ किसकी है, who does it belong to, whose bag is this, तो वहाँ पर हम हुज यूज़ करेंगे। ऑलराइट, लास्ट हमारे पास है हुम। तो हुम जो होता है, हुम यूज़ होता है पर्सन के लिए, पर वो वहाँ पे क्या एक छोटा सा डिफरेंस है कि वो फॉर्मल या स्पेसिफिक कॉन्टेक्स्ट में होता है, हु जैसे ही होता है उसका यूज़ बिल्कुल हु जैसा हमने बोला था ना, हु मतलब कौन, सबसे पहला वाला था कौन, बस वही चीज़ आ जाएगी यहाँ पर कि हु जो यूज़ होता है वो फॉर्मल या स्पेसिफिक चीज़ों में होता है कि आपको बिल्कुल स्पेसिफिक होना चाहिए उसमें। एग्जाम्पल क्या है, सॉरी एक और आगे लिखा हुआ है, when the person is object of an action. तो जब हम ऑब्जेक्ट की जगह पर यूज़ कर रहे हैं तो हम हुम यूज़ करेंगे। जैसे कि मैं ये किसको दूं, whom should I give it to, okay, who should I give it to, whom should I give it to, दोनों करेक्ट है। लेकिन अगर आप स्पेसिफिक होके बोल रहे हो तो आप क्या बोलोगे, हुम यूज करोगे। For example, to whom did you give the letter, ये लेटर किसको दिया। तो जैसे वो हु, हु था, हु में क्या हो रहा था कि कौन बोल रहे हैं, लेकिन अगर हम हुम यूज करेंगे तो वो हिंदी में क्या हो जाएगा, किसको, किसको देना है, किसको कहना है, किससे मिलना है, whom should I meet there, वहाँ मैं किससे मिलूं, बस उस कॉन्टेक्स्ट में हम क्या यूज़ करते हैं, हुम को यूज़ करते हैं।
I hope it was clear. ये सारे जो लिस्ट मैंने आपके लिए बनाई है सारे क्वेश्चन वर्ड्स की, अगर आपको समझ में आ गया कि किस वर्ड का क्या मीनिंग है और किस चीज़ को पूछने के लिए वो वर्ड यूज़ होता है, तो आप बहुत ही ईजिली क्वेश्चंस बना पाओगे। ठीक है, उसके बाद हमारे पास आते हैं Translations, जिसका I guess सब लोग वेट कर रहे थे। हम शुरू बहुत ही सिंपल ट्रांसलेशन से करेंगे एंड धीरे-धीरे हम क्वेश्चंस की फॉर्मेशन पर भी पहुंचेंगे। इस स्लाइड में हम बेसिक क्वेश्चंस को कंसिडर कर रहे हैं कि हम नॉर्मल किसी से पूछताछ करना, इंक्वायरी करना, ये सारी चीज़ें हम कैसे कर सकते हैं, फिर एक्सरसाइजेस सॉल्व करेंगे और आगे वाले, आने वाले वीडियो में हम ये देखेंगे कि कुछ डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस भी होते हैं, हम उनको फ्रेम कैसे करते हैं। नमस्ते सबको पता है, हेलो होता है, ग्रीट करना। आप कैसे हैं, how are you. तो आप, जैसे कि मैंने बताया था कि जो, अ, English और हिंदी सेंटेंसेस हैं उनमें एक छोटी सी डिफरेंस होती है, वो ये होता है कि उनका जो, अ, फ्रेमिंग होती है, उनका जो फॉर्मेशन होता है वो टोटल उल्टा होता है। हमें लगता है कि हम पहले बोल रहे हैं मैं ऐसे ही रहती हूँ, तो आप देख रहे हैं कि वर्ब सबसे एंड में चले जाता है, सब्जेक्ट पहले रहता है और बीच में ऑब्जेक्ट रहता है। लेकिन हमने English में क्या सीखा है, हमारे फर्स्ट वीडियो में ही सीखा था सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट का फॉर्मेशन, कि वो कैसे मिलके बनता है, पहले सब्जेक्ट, फिर वर्ब और फिर ऑब्जेक्ट। तो बस उतना ध्यान रहना है कि सब्जेक्ट और वर्ब English लैंग्वेज में साथ-साथ चलते हैं। फिर चाहे वो आपकी हेल्पिंग वर्ब हो जाए, मतलब आपका ऑक्सिलरी वर्ब हो जाए, एक्शन वर्ब हो जाए, वो सारी चीज़ें वो सब एक ही कैटेगरी में आते हैं। वर्ब और सब्जेक्ट साथ-साथ होते हैं, ऑब्जेक्ट बाद में आता है। ऑब्जेक्ट फिर इस पर डिपेंड करता है कि सेंटेंस में उसकी ज़रूरत है या नहीं है, तो ऑब्जेक्ट वहाँ पर एग्जिस्ट करेगा। ठीक है, तो अब यहाँ पर क्या है, आप कैसे हैं, अब आप है वो सबसे एंड में पहुँच गया, क्योंकि जब क्वेश्चन बनाते हैं तो क्वेश्चन में हम क्वेश्चन वर्ड को पहले रखते हैं। जो हमारा इससे पहले हमने क्वेश्चन वर्ड्स देखे ना, ये सारे क्वेश्चन वर्ड्स वो पहले आते हैं और हमारे बाकी में सेंटेंस में जो पूछना है, सब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट है, वर्ब है, वो बाद में आता है। ठीक है, ये डिफरेंस होता है नॉर्मल सेंटेंसेस और क्वेश्चंस में। तो क्या देख लिया हमने, सबसे देखा कि subject plus verb plus object हमारा नॉर्मल सेंटेंस का स्ट्रक्चर होता है। और जब हम क्वेश्चन बनाते हैं तो एक सिंपल सा चेंज आता है कि इन दोनों की पोजीशन जो होती है ना वो एक्सचेंज हो जाती है। यानी कि एक और यहाँ पे बीच में क्या आता है, हेल्पिंग वर्ब। बस उस हेल्पिंग वर्ब से सब्जेक्ट की जो पोजिशन है वो एक्सचेंज हो जाती है। ये हो जाएगा पहले तरीके का क्वेश्चन फॉर्मेशन, और सेकेंड हो जाएगा जहां पर हमने इससे पहले देखने वाले क्वेश्चन वर्ड्स को यूज किया था अपने क्वेश्चन फॉर्मेशन के लिए। ठीक है, तो चलिए देखते हैं हमारे Translations कैसे हैं। सबसे पहला सबसे इजी सा है जो कि ये नमस्ते, जिसको हम हेलो कहते हैं, हमारा सबसे बेसिक ग्रीटिंग आता है ये। ठीक है, किस में आता है ये, ग्रीटिंग में आता है। नेक्स्ट is आप कैसे हैं, तो हमारा ये क्वेश्चन ही हो जाएगा आप कैसे हैं। ठीक है, तो जैसे कि आप है तो हमने देखा है प्रोनाउंस जब हमने पढ़े कि हमने सेकंड पर्सन जो रहता है उसमें हम आप बोलते हैं हिंदी में या फिर तुम बोलते हैं, बट you ही एक इकलौता है जो सिंगुलर प्लूरल आप तुम सबके लिए यूज होता है सेकंड पर्सन में, यानी कि यहाँ इसका मतलब हो गया यू। ठीक है, अब हमने इससे पहले देखा था कि कैसे का मतलब क्या था, कैसे is how. ठीक है, कि आप कैसे हैं, how, how है तो ये हो जाएगा हाउ।
और हैं यानी कि प्लूरल है, ठीक है, तो प्लूरल वर्ब कौन सा हो जाता है? आर। बस उसी से बन गया you how are, तो ये हो गया है। लेकिन English में और हिंदी में क्या डिफरेंस होता है, ये स्ट्रक्चर का। पहले आता है सब्जेक्ट, फिर आता है वर्ब, फिर आता है ऑब्जेक्ट। लेकिन यहाँ पर हम बना रहे हैं क्वेश्चन, और क्वेश्चन में क्या होता है, पहले तो एक क्वेश्चन का वर्ड लगता है जैसे कि विच, what, how, और उसके बाद हेल्पिंग वर्ब आता है, फिर सब्जेक्ट आता है। तो क्या हो जाएगा इसका ट्रांसलेशन, how are you, ठीक है। तो देखिए चेंज क्या हुआ यहाँ पे ट्रांसलेशन में हमने कैसे बनाया, हाउ तो यहाँ पर आएगा ही क्योंकि क्वेश्चन हो रहा है ना कि आप कैसे हैं, तो कैसे तो इस वर्ड से पता चल जाएगा। लेकिन जैसे कि मैंने कहा था कि हेल्पिंग वर्ब और सब्जेक्ट का एक्सचेंज हो जाता है, बस वैसे ही ये you are की जगह are you आ गया है, तो how you are नहीं होगा, क्या होगा, how are you. ऐसे ही सेंटेंसेस जो क्वेश्चन के सेंटेंसेस होते हैं वो बनते हैं। नेक्स्ट है मुझे माफ़ कीजिए। पहले तो यहाँ पर हम एक फुल स्टॉप लगा देते हैं, यहाँ पूर्ण विराम लगेगा क्योंकि हिंदी है। तो मुझे माफ़ कीजिए, मुझे यानी कि मुझे, मी, ठीक है। और ये जो हमें हमने देखा था आई और मी, तो यहाँ मैं आपको बता दूँ, let me just erase और द स्क्रिबल, कि आई और मी के साथ एक छोटा सा चेंज रहता है कि आई हम सब्जेक्ट में यूज़ करते हैं और मी को हम ऑब्जेक्ट में यूज़ करते हैं। यानी कि जैसे हमने देखा था subject plus verb plus object में, ये जो वर्ब है, सबसे पहले हम देखते हैं ना, हम वर्ब पहचानते हैं सेंटेंस का, फिर ये देखते हैं कि उस वर्ब को कर कौन रहा है, एक्शन को करने वाला क्या होता है, सब्जेक्ट होता है, और इस एक्शन को रिसीव करने वाला होता है ऑब्जेक्ट। तो यानी कि जब आप खुद किसी सेंटेंस में एक रिसीवर हैं, कोई एक्शन आपके ऊपर किया जा रहा है, तो आप क्या यूज करोगे, मी। और अगर आप खुद डूअर हो, आप करता हो उस सेंटेंस के एक्शन के, तो आप अपने लिए क्या यूज करोगे, आई, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे माफ़ कीजिए, तो ये जो माफ़ कीजिए हमारा एक्शन है वो करने वाला तो नहीं पता, पर किसके ऊपर होगा, मेरे ऊपर होगा ना, क्योंकि मुझे माफ़ कीजिए, तो हमने क्या यूज़ किया है, मी। और एक्सक्यूज़ मी मतलब कि मुझे एक्सक्यूज़ करिए, मेरी गलती को एक्सक्यूज़ करिए, इग्नोर कर दीजिए प्लीज़। और दूसरा है I am sorry, तो I am sorry तो इसलिए आई यूज़ किया है क्योंकि मैं शर्मिंदा हूँ, मैं सॉरी फील कर रहा हूँ, है ना। तो एक्शन करने वाला कौन है, मैं हूँ, इसलिए आई यूज़ हुआ है। तो ये दोनों तरीके हैं। एक्सक्यूज़ मी काफ़ी पोलाइट तरीका है I am sorry बोलने का, ठीक है। धन्यवाद इस thank you, ये तो सबको पता है। उसके बाद में मुझे समझ नहीं आया, ठीक है। तो ये जो मुझे समझ नहीं आया वाला पार्ट है, ये क्या है कि मुझे समझ में नहीं आया मतलब कि मैं कौन हूँ, मैं यहाँ पर एक्शन कर रहा हूँ, समझने का काम मुझे नहीं आ रहा है। बस वैसे ही मुझे समझना मतलब अंडरस्टैंडिंग, अंडरस्टैंड नहीं आया, तो ये किधर चला गया है, ये पास्ट टेंस में चला गया है कि जो भी चीज़ हुई है वो मुझे समझ में नहीं आया था, ठीक है। तो इसका क्या सेंटेंस बन जाएगा, I didn't understand, ठीक है, I didn't understand. अब देखिए डिडंट है, लेकिन ये समझने का काम तो पास्ट में चला गया, तो आपको ऐसा नहीं लगता कि अंडरस्टैंड का अंडरस्टूड हो जाना चाहिए था? अब वो क्यों नहीं हुआ है ये तो पक्का है भाई कि ये करेक्ट सेंटेंस है। ये मैं अभी आपको बता दे रही हूँ कि I didn't understand is the correct sentence, इसमें कोई गलती नहीं है। लेकिन ये सही क्यों है, बल्कि हमको पास्ट में अंडरस्टूड कर देना चाहिए, वो हम नेक्स्ट स्लाइड में समझेंगे। तो इस पर हम लगा लेते हैं एक स्टार।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सेंटेंस में, कितने बजे हैं, तो कितने बजे हैं। अब आपको यहाँ पे कंफ्यूजन होगी, मैं पहले ये सब कुछ रिमूव कर दूं, स्टार हमारा वहीं रहेगा। कितने बजे हैं इस सेंटेंस में आपको याद होगा कि व्हेन जो था एक वर्ड था क्वेश्चन वाला जो आपसे टाइम पूछते थे, व्हेन यानी कि इसका मतलब होता है कब, ठीक है, व्हेन यानी कि कब, तो कब का मतलब होता है कि आपसे टाइम पूछा है, ठीक है, कि कब आना है, यानी कि अभी आना है, कल आना है, परसों आना है, वो वाला टाइम पूछा है। लेकिन यहाँ आपसे समय यानी कि घड़ी में कितने बज रहे हैं वो पूछा गया है। तो क्या यहाँ पे व्हेन यूज होगा कि कब बज रहे हैं? नहीं, यहाँ पे तो एक चीज़ पूछी गई है, ठीक है, टाइम जो कि एक चीज़ है वो पूछी गई है, एक इन्फॉर्मेशन पूछी गई है कि टाइम क्या हो रहा है। तो उसके लिए आप क्या यूज़ करोगे? उसके लिए आप यूज़ करोगे what, what time it is, कितना टाइम हो रहा है, क्योंकि किसी चीज़ के बारे में पूछा है ना कि कितने बज रहे हैं, तो व्हाट टाइम इट इज़. फिर आता है क्या आप मेरी मदद कर सकते हैं, तो यहाँ पर ध्यान रखिए सकते हैं आया हुआ है, जहाँ पर भी सकते हैं वाली बात होती है, यानी कि आप क्या ये कर सकते हैं, क्या ये आपकी कैपेबिलिटी में आता है, तो उसमें क्या यूज हो जाएगा, कैन यूज होगा, कैन. और मे यूज होता है जब आप परमिशन ले रहे होते हैं तो हम मे यूज करते हैं, ठीक है। जब भी हमें किसी से आज्ञा मांगनी है, परमिशन लेनी है, तो आप मे यूज करोगे। लेकिन जब आपको ये लगता है या तो आप सेल्फ डाउट कर रहे हैं कि क्या मैं ये कर सकता हूँ, या फिर आप किसी से पूछ रहे हैं कि क्या मैं ये कर सकता हूँ, या क्या आप किसी से ये पूछ रहे हैं कि क्या आप मेरी मदद कर सकते हैं, मतलब आर यू केपेबल, क्या आप केपेबल हैं मेरी मदद करने के लिए। अगर आप ऐसे कोई सवाल पूछ रहे हैं तो भी उसमें क्या होगा, कैन होगा, ठीक है। जहां पर आप सिर्फ क्वेश्चन कर रहे हैं, whenever there is a question there is can, when there is permission there is may. Okay, तो क्या आप मेरी मदद कर सकते हैं। अब क्योंकि यहाँ पे कर सकते हैं वाला सवाल आया है तो यहाँ कोई और वर्ड नहीं आएगा क्वेश्चन के लिए, सीधा आएगा कैन यू हेल्प मी। तो ये जो क्या कर सकते हैं, इस पूरे काम को इस कैन ने अकेले संभाल रखा है, कैन यू हेल्प मी, ठीक है, क्योंकि कैन वर्ब भी है और ये भी बता रहा है कि क्या आप कर सकते हैं, जो वहां पे उसने क्वेश्चन भी फ्रेम कर लिया है। यू कैन हेल्प मी, जैसे कि मैंने कहा, यहाँ मैं लिख के बता देती हूँ, यू कैन हेल्प मी, ये इसका हो जाएगा पॉजिटिव सेंटेंस। अब आप देखिए कि इसको चेंज करना कितना आसान है, इन दोनों की जगह को एक्सचेंज कर दिया, क्या हो जाएगा, कैन यू हेल्प मी, तो और लग जाएगा इसके आगे क्वेश्चन मार्क कि आप क्या मेरी मदद कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसके साथ स्टार को भूलना नहीं है, देखते हैं कि क्या है। यहाँ आता है हमारा डिडंट का पार्ट, डिड यू नो। तो आप देखिए डिड यू नो मतलब क्या आपको पता था, इसका मतलब तो यही होता है डिड यू नो का कि क्या आपको पता था। तो आपको ऐसा नहीं लगता पता था की बात हो रही है तो ये न्यू होना चाहिए, यहाँ पे लिख लिया है हमने स्लैश लगा के कि हो सकता है बाद में ये चीज़ गलत निकले और did you know नहीं did you knew हो। पर आप कहेंगे कि नहीं मैम, हमने तो जीके की बुक में, English की बुक में, साइंस की बुक में, जहाँ कहीं भी इनफैक्ट क्लासमेट की जो कॉपीज़ होती है उनके पीछे भी जहाँ पर कोट्स लिखे रहते हैं, पहेलियाँ लिखी रहती है, वहाँ भी did you know लिखा रहता है। अब इतने सारे लोग तो गलत नहीं होंगे, यानी कि ये आपने नोटिस कर लिया है कि जहाँ भी did use हो रहा है वहाँ पे वर्ब पास्ट में जा ही नहीं रहा। ठीक है, अब समझते हैं उसका लॉजिक क्या है। डिड क्या होता है? Did is the past tense auxiliary verb, auxiliary यानी कि helping verb, use to form questions and negatives in the simple past tense, यानी कि डी I did से हम क्वेश्चंस बनाते हैं जब हम सिंपल पास्ट में जाते हैं तो, ठीक है, सिंपल पास्ट टेंस के लिए। अब आता है पास्ट टेंस में कि सिंपल पास्ट टेंस के स्टेटमेंट रेगुलर वर्ब्स होते हैं, लेकिन क्या होते हैं, सेकंड फॉर्म ले लेते हैं, जैसे कि I walked to school, मैं स्कूल तक चल के गई थी, I walked to school. यहाँ पे डिड नहीं लगा है और ये जो ईडी लगा हुआ है इससे पता चल रहा है कि ये हमारे पास्ट टेंस की बात हो रही है और ये सिंपल पास्ट है। ठीक है, फिर आता है I didn't understand. अब I didn't understand में क्या चेंज है यहाँ पर कि क्योंकि डिड लग गया है ना, तो इसीलिए वहाँ पे अंडरस्टैंड का अंडरस्टूड नहीं हुआ है। यहाँ पे समझना यही है कि डिड जो है वो पास्ट टेंस में चेंज कर देता है। तो अगर किसी सेंटेंस में हमने डिड या did not, वो मतलब did ही है बेसिकली, उसका मतलब डिड लगाया है, तो जो पास्ट में भेजने का काम था ना उस सेंटेंस को, उस टेंस को जब हम पास्ट में सेंड कर रहे थे, तो उसका रीज़न सिर्फ और सिर्फ इतना था कि हमें उसको पास्ट टेंस में चेंज करना था और वो काम डिड कर चुका है। तो अब वर्ब को सिंपल फॉर्म में रखेंगे, यानी कि we one में ही रखेंगे, क्योंकि यहाँ पर इसका मतलब क्या होता है, did not, तो ये जो रहेगा ये we one में ही रहेगा। ठीक है, इसको समझते हैं। पॉजिटिव स्टेटमेंट है she walked to school, simple है, कोई डिड नहीं है, she walked to school simple हो जाएगा। नेगेटिव हो जाएगा she did not walk to school, क्योंकि did not आ गया है तो यहाँ क्या आ गया है, वॉक लग जाएगा। और लास्ट है question did she walk to school, फिर डिड लग गया है तो क्या हो जाएगा, वॉक आ जाएगा, वॉक्ड नहीं होगा। ठीक है, तो यही है समझना कि I didn't understand, did you know, okay, where did you get it from, where did you got it from नहीं बोलेंगे, where did you get it from, where did you keep the bag, तुमने बैग कहाँ रखा हुआ है, where did you keep the bag, kept नहीं बोलेंगे। तो whenever there is did, there is the first form of verb used. Okay, चलिए I hope ये आपको समझ में आ गया होगा। Moving ahead with further translations, और नेक्स्ट सेट ऑफ Translations है ये, मैं कहाँ हूँ, मैं कहाँ हूँ, वेयर एम आई। तो जैसे कि ये है कहाँ, कहाँ मतलब क्या होता है वेयर, ठीक है, मैं आई, आई क्यों? क्योंकि हम खुद का ही पूछ रहे हैं ना कि जो एग्जिस्टेंस है, जो आ, मैं कहाँ पर हूँ, ये काम कौन कर रहा है, मैं खुद का पूछ रही हूँ, है ना। स्पीकर खुद के बारे में बात कर रहा है, तो मैं कहाँ हूँ, वेयर एम आई, एक क्वेश्चन वर्ड हो गया और ये I am हो सकता है, लेकिन क्योंकि यहाँ क्वेश्चन फ्रेम हो रहा है तो इनकी पोजीशन भी एक्सचेंज हो जाएगी, वेयर एम आई, ठीक है। फिर मुझे यहाँ ले जाओ, अब यहाँ का क्या हो सकता है, या तो देर या हेयर, कुछ भी हो सकता है। अब मुझे यहाँ वहाँ जहाँ ले जाओ तो मुझे ले जाओ यानी कि लेके जाने का एक्शन कोई और करेगा, पर एक्शन को रिसीव कौन करेगा, लेके जाने वाला मैं करूँगी। तो जब मैं एक्शन की रिसीवर हूँ तो मैं क्या बन जाऊँगी, मी बन जाऊँगी। अब लेके जाने का मतलब क्या हो जाता है, टेक। अब बोलते हैं ना बेटा ये लो, ये लेके जाओ, टेक दिस, ठीक है, ये लो अपना पेपर ले लो, take your question paper, take your answer paper, यही कहते हैं ना। तो ले जाने का जो अर्थ होता है उसका मतलब ही होता है टेक। तो टेक किसको, मी, कहाँ पर, there, take me there, that's how you translate the sentence. मुझे भूख लगी है, तो ये तो बहुत ही सिंपल है। भूख लगने का मतलब क्या होता है कि आप किस स्टेट में हो, आप हंग्री हो, तो क्या हो जाएगा, I am hungry. Short form में लिखा हुआ है, आई और एम का शॉर्ट फॉर्म है, I am hungry. मुझे प्यास लगी है, वही प्यास लगने के स्टेट को क्या बोलते हैं, थर्स्टी, तो I am thirsty. जैसे कि मैं बहुत गरीब हूँ, I am very poor, ठीक है, तो यहाँ पे हूँ हूँ एम हो गया है, लेकिन पुअर जो है वो एक स्टेट है, उसको बताने के लिए, ठीक है। नाउ मैं ये समझ गया, I understood. अब यहाँ पर आ गया है I understood कि मैं ये समझ गया हूँ, ठीक है। ये प्रेजेंट की, ये पास्ट की बात हो रही है, सिंपल पास्ट की, कि मैं समझ गया मतलब कि I understood. फिर आता है क्या आप रिपीट कर सकते हैं, तो फिर सकते हैं आ गया, सकते हैं मतलब क्या आएगा, कैन. और जहां कैन आ रहा है वहां देखिएगा कि ज़्यादातर can he question बना लेगा, ठीक है, अगर ज़रूरत नहीं हुई तो। तो कैन ने क्वेश्चन बना लिया, रिपीट तो रिपीट English ही है, क्या आप रिपीट कर सकते हैं, आप मतलब you, can you repeat, easy. Can you repeat that भी लगा सकते हो, can you repeat it भी लगा सकते हो, प्रोनाउन लगा के कि उस चीज़ को आप रिपीट करेंगे क्या, लाइक that. कृपया ध्यान दीजिए, प्लीज पे अटेंशन। तो अब देखिए दीजिए का मतलब होता है कि कुछ चीज़ देना, टू गिव, लेकिन अटेंशन क्या आप किसी को दे सकते हो? बिल्कुल भी नहीं दे सकते। अटेंशन तो आप खुद अटेंटिव रहोगे, है ना, तो आप उसे पे करोगे क्योंकि वो एक फिजिकल चीज़ नहीं है, वो आप मेंटली उस चीज़ पर अटेंटिव रहोगे। आप किसी को ऐसा नहीं अटेंशन देते तो आप पॉकेट से निकाल के अटेंशन दे दो, that's not possible, right. क्या हो जाएगा, वो पे करोगे आप, क्योंकि आप वहाँ पे ध्यान दे रहे हो, वो ध्यान देने वाली चीज़ है। You can not physically give someone attention like this. तो वैसे ही उसको हम पे वर्ड यूज़ करते हैं, प्लीज़ पे अटेंशन, कृपया यानी कि प्लीज़ पे अटेंशन। फिर लास्ट है क्या आप अंग्रेजी बोलते हैं, तो अगेन क्या इज बोल बोलते हैं, अब यहाँ पे सकते नहीं है, यहाँ पे सिर्फ करने की बात आ रही है। तो याद रखिएगा जब भी कहीं पर कुछ भी करने का एक्शन आता है, क्या आप ये कर सकते हैं, क्या आप वो कर सकते हैं, क्या आप ऐसा वैसा, तो क्या यूज होगा, डू के फॉर्म्स यूज हो जाएंगे, do, did, डज, ये सारे यूज होंगे depending upon the subject and the verb या टेंस जहाँ पर जो भी चल रहा होगा। अब यहाँ पर तो सिंपल प्रेजेंट है, क्या आप English बोल सकते हैं? Do you speak English, तो यहाँ सकते नहीं है, बोलते हैं, तो do you speak English और आगे यहाँ लग जाएगा क्वेश्चन मार्क। याद रखिएगा सिंपल स्टेटमेंट्स बनाएं तो फुल स्टॉप लगाना ना भूलें, सिंपल क्वेश्चंस बनाएं तो क्वेश्चन मार्क लगाना ना भूलें, ठीक है। पंक्चुएशंस बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और फिर आती हैं हमारी एक्सरसाइजेस। अब इन्हें ट्रांसलेट करना है हमको। आपका घर कहाँ है, तो आपका is you, लेकिन यहाँ पे क्या लग गया, का लग गया है। आपको अगर याद होगा तो हमने का जहाँ लगाना सीखा था वो पॉजेसिव प्रोनाउंस थे, यानी कि यहाँ पर ये इसका मतलब क्या हो गया, योर, ठीक है। घर यानी कि होम, कहाँ है वेयर, और here is, here is is. तो क्वेश्चन है, सबसे पहले क्या आएगा, क्वेश्चन वर्ड आएगा, क्वेश्चन वर्ड आ गया। उसके बाद सब्जेक्ट और हेल्पिंग वर्ब अपनी जगह एक्सचेंज कर लेते हैं, तो योर और इज अपनी जगह एक्सचेंज कर लेंगे, is your, और फिर बाकी बचा सेंटेंस होम या हाउस, जो भी आप लिखना चाहें, और क्वेश्चन मार्क। इजी, ठीक है। कैसे बन जाएगा, question word plus helping verb plus subject plus बाकी में सेंटेंस में जो कुछ भी आता है वो। फिर आता है क्या हुआ, तो अभी कुछ हुआ यानी कि प्रेजेंट की बात हो रही है या पास्ट की बात हो रही है, सिंपल प्रेजेंट। What होता है क्या, what happened, ये है हमारा सिंपल पास्ट, हैपेंड, क्योंकि हैपेंड तो प्रेजेंट होता है। मैं आपके लिए क्या करूं, अब क्या करूं या इसको हम कह सकते हैं कर सकता हूं, ठीक है। ये भी हो सकता है क्या करूं या क्या कर सकता हूं, जैसे हम पोलाइटली बोलते हैं ना कि आप बताइए मैं आपके लिए क्या कर सकता हूं, लाइक आप एक फेवर की तरह बोल रहे हैं, तो यहाँ पर क्योंकि कर सकता हूँ आ गया तो क्या आ जाएगा यहाँ, कैन आ जाएगा, ठीक है। फिर क्या कर सकता हूँ, तो क्या है यानी कि व्हाट, मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ, व्हाट कर सकता हूँ, ठीक है। फिर कर सकता हूँ हो गया मैं, आई, आपके लिए, you, for you, इस तरीके से हमने हर वर्ड को ट्रांसलेट कर लिया, आपके लिए, फॉर you. अब देखिए सबसे पहले क्या आता है, क्वेश्चन वर्ड आता है व्हाट, फिर कैन और फॉर you I, तो आई हमारा सब्जेक्ट है और कैन हमारा हेल्पिंग वर्ब है, तो what can I, करने वाले एक्शन को क्या बोलेंगे, do, what can I do for you, question mark. Easy. ऐसे ही क्या समस्या है ना, समस्या is problem, तो क्या is what is the problem, what is problem बोलेंगे तो ऐसा लगेगा कोई रैंडम प्रॉब्लम की बात कर रहा है, बट जब हम द लगाते हैं तो द होता है हमारा डेफिनाइट आर्टिकल, यानी कि आपको पता है आप किस प्रॉब्लम की बात कर रहे हो, आप कोई रैंडम प्रॉब्लम की बात नहीं कर रहे हो, आप बोल रहे हो कि अभी जो तुम जिस प्रॉब्लम से परेशान हो वो प्रॉब्लम क्या है, क्योंकि जब तक आपको प्रॉब्लम पता नहीं होगी तब तक आप उसको स्पेसिफिकली नहीं बोलोगे, आप उसे एड्रेस ही नहीं करोगे। अगर आप बोलोगे व्हाट इज़ अ प्रॉब्लम, हम अक्सर अ उन शब्दों के आगे लगाते हैं जिनकी डेफिनेशन हमें नहीं पता होती है, जिनका मतलब हमें नहीं पता होता है, क्योंकि हमें पक्का ही नहीं है कि वो क्या है। व्हाट इज़ एन एप्पल, तो वहाँ पर आपको नहीं पता कि क्या एप्पल है, आप उसकी डेफिनेशन मांग रहे हो, उसका मतलब मांग रहे हो। यहाँ पर भी वैसे ही हो रहा है कि आप क्या बोल रहे हो, व्हाट इज़ अ प्रॉब्लम बोलोगे तो यानी कि आप उसका मतलब समझना चाह रहे हो। बट जब आप कहोगे व्हाट इज़ द प्रॉब्लम, उसका मतलब क्या हो जाएगा कि आप उस प्रॉब्लम के बारे में बात कर रहे हो जिसका डिस्कशन अभी चल रहा है। देखते हैं इनके आंसर सही है कि नहीं जो हमने पता लगाए हैं। वेयर इज योर हाउस बिल्कुल सही है, व्हाट हैपेंड भी सही है, what can I do for you भी सही है, and what is the problem. हमारे सारे आंसर्स यहाँ पर सही हैं। And with this we reach the end of our this lesson, जिसमें कि हमने Translations भी सीखे हैं और ये भी समझ लिया है कि क्वेश्चन वर्ड्स की हेल्प से और हेल्पिंग वर्ब्स की हेल्प से कैसे हम क्वेश्चंस को फ्रेम कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for so thank you so much for watching. Bye bye.